Hello friends, welcome to crazy G K trick. तो आइए daily current affairs की सीरीज को आगे बढ़ाते हैं और आज के इस वीडियो में हम बीस September दो हज़ार तेईस के सभी current affairs को एक एक करके यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। आज के करंट अफेयर का सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में घोषित भारत का बयालीसवां विश्व धरोहर स्थल होयसल के पवित्र मंदिर समूह किस राज्य में स्थित है? तो देखिए, भारत में होयसल के पवित्र मंदिर समूहों को भारत का बयालीसवां विश्व धरोहर स्थल यूनेस्को के द्वारा घोषित किया गया है, जो कि भारत के कर्नाटक राज्य में स्थित है। आंसर भी हो जाएगा। देखिए, कर्नाटक में बेलूर, हेलेबिड और सोमनाथपुरा के प्रसिद्ध होयसल के पवित्र मंदिर समूहों को हाल ही में यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। यहाँ पर आपको ये याद रखना चाहिए कि ये भारत का बयालीसवां यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है। अब देखिए, होयसल के पवित्र मंदिर समूहों की बात करें तो ये भगवान शिव को समर्पित है और इस मंदिर समूह का निर्माण ग्यारह सौ पचास ईस्वी में होयसल राजा के द्वारा काले पत्थरों का उपयोग करके बनवाया गया था। इस मंदिर में हिंदू धर्म से संबंधित देवी देवताओं के चित्र और मूर्तियों को उकेरा गया है। तो होयसल के पवित्र मंदिर जो कि कर्नाटक राज्य में स्थित है, इन्हें भारत का बयालीसवां यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया है। आप सभी जानते हैं, लास्ट सेशन में हमने डिस्कस किया था कि शांति निकेतन जो कि पश्चिम बंगाल में स्थित है, इसे हाल ही में देखिए भारत का इकतालीसवां विश्व धरोहर स्थल घोषित किया जा चुका है। अब भारत में बयालीस विश्व धरोहर स्थल हो चुके हैं जो कि यूनेस्को के द्वारा घोषित किए गए हैं। वैसे मैंने आपको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा कब दिया जाता है लास्ट सेशन में भी बताया था। यूनेस्को के बारे में भी हमने डिस्कस किया था कि यूनेस्को की स्थापना सोलह नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को की गई थी और इसका मुख्यालय फ्रांस के पेरिस में स्थित है। एंड्रो एंजोले वर्तमान में इस संस्था के डायरेक्टर जनरल के पद पर हैं। तो होयसल के पवित्र मंदिर समूह जो कि कर्नाटक में स्थित है, इन्हें भारत का बयालीसवां यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया है। देखिए दोस्तों, अगर आपको मंथली current affairs की डिटेल पीडीएफ लेना है तो आप रूट एप्लीकेशन या crazy GK trick एप्लीकेशन से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी लिंक दिया हुआ है, जहां से क्लिक करके आप ले सकते हैं। इन मंथली current affairs PDF में देखिए पूरे मंथ के जो सबसे ज़्यादा एग्जाम रेलेवेंट क्वेश्चन होते हैं उन क्वेश्चन को यहाँ पर डिटेल के साथ प्रोवाइड किया गया है, जो एग्जाम के लास्ट टाइम रिवीजन में आपको बहुत हेल्प करता है। तो एक बार ज़रूर क्लिक करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पर्युषण पर्व किस धर्म से संबंधित है? तो हाल ही में सुर्खियों में है पर्युषण पर्व, जो कि देखिए जैन धर्म की एक प्रथा है। हर साल भाद्रपद माह में जैन धर्म के श्वेतांबर जैन और दिगंबर जैन समाज के लोग पर्युषण पर्व को धूमधाम से मनाते हैं। इस साल देखिए यह जो पर्व है जैन धर्म का अठारह September से शुरू हो रहा है।
देखिए, पर्युषण वर्ड को अगर हम डिकोड करें तो ये दो शब्दों से मिलकर बना है, एक है परि और एक है उषण। इसमें परि का अर्थ होता है चारों ओर से और उषण का अर्थ होता है धर्म की आराधना। मतलब चारों ओर से धर्म की आराधना का पर्व ही पर्युषण पर्व के नाम से जाना जाता है। किस धर्म से संबंधित है? तो जैन धर्म से संबंधित है। दिगंबर जैन पर्युषण पर्व को दस दिन तक मनाते हैं, जबकि श्वेतांबर जैन धर्म के लोग इसे आठ दिन तक मनाते हैं। तो पर्युषण पर्व का संबंध जैन धर्म से है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अभ्यास ऑपरेशन सजग का आयोजन किस सुरक्षा बल के द्वारा किया गया? तो हाल ही में देखिए, भारत के पश्चिमी तट पर ऑपरेशन सजग अभ्यास का आयोजन भारतीय तटरक्षक बल मतलब इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा किया गया है। आंसर डी हो जाएगा, इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा भारत के पश्चिमी समुद्र तट पर अभ्यास ऑपरेशन सजग का आयोजन किया गया। देखिए, भारतीय तटरक्षक बल के सुरक्षा अभ्यास में सीमा शुल्क, समुद्री पुलिस, बंदरगाह और भारतीय नौसेना के एक सौ अठारह जहाज़ों को सम्मिलित किया गया था। तटीय सुरक्षा को मजबूत करना इस अभ्यास ऑपरेशन सजग का मुख्य उद्देश्य है। आयोजन किसके द्वारा किया गया ये भी याद रखिएगा। तो इसका आयोजन भारत के पश्चिमी समुद्री तट पर इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा किया गया था। अब इंडियन कोस्ट गार्ड की बात करें तो देखिए, शांति काल में भारतीय समुद्र की सुरक्षा करने के उद्देश्य से भारतीय तटरक्षक बल की स्थापना एक फरवरी उन्नीस सौ सतहत्तर में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में स्थित है। वयम रक्षाम इसका आदर्श वाक्य है और राकेश पाल वर्तमान में इस संस्था के डायरेक्टर जनरल के पद पर हैं। उन्नीसवें एशियाई गेम्स का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? उन्नीसवें एशियाई गेम्स दो हज़ार तेईस में चीन के हांगझू में आयोजित किए जा रहे हैं। कब से कब तक आयोजित किए जाएंगे? तो चीन के हांगझू में उन्नीसवें एशियाई गेम्स का आयोजन तेईस सितंबर से लेकर आठ अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक किया जाएगा। देखिए, शुरुआत तो इन गेम्स की तेईस सितंबर को की जाएगी, लेकिन कुछ गेम्स ऐसे भी हैं जैसे फुटबॉल, वॉलीबॉल, बीच वॉलीबॉल, ये ऐसे गेम्स हैं जो कि उन्नीस सितंबर को ही शुरू किए जा चुके हैं। लेकिन अब ऑफिशियली उन्नीसवें एशियाई गेम्स की शुरुआत तेईस सितंबर को चीन के हांगझू में की जाएगी। इसके पहले अठारहवें एशियाई खेलों का आयोजन दो हज़ार अठारह में इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में किया गया था और आगे चलकर बीसवें एशियाई खेलों का आयोजन दो हज़ार छब्बीस में जापान के नगोया में किया जाएगा। एशियाई गेम्स को ही एशियाड के नाम से जाना जाता है, जो कि एक महाद्वीपीय बहु खेल आयोजन है। हर चार साल में इसका आयोजन किया जाता है। शुरुआत उन्नीस सौ इक्यावन में की गई थी और आयोजन कौन करवाता है? तो एशिया ओलंपिक परिषद मतलब ओ सी ए के द्वारा एशियाई खेलों का आयोजन करवाया जाता है। दो हज़ार तेईस में इनका आयोजन चीन के हांगझू में किया जा रहा है।
इसके बाद देखिए, चर्चित टैंक रोधी माइंस विभव का विकास किस संस्था द्वारा किया गया है? तो विभव जो कि चर्चित टैंक रोधी माइंस है फ्रेंड्स, इसका विकास डी आर डी ओ के द्वारा किया गया है। आंसर ए हो जाएगा। इस टैंक रोधी माइंस विभव को भारतीय नौसेना ने अपने बेड़े में शामिल किया है। विकास डी आर डी ओ मतलब defence research and development organisation के द्वारा किया गया। अब इस माइंस की बात करें तो देखिए, विभव माइंस प्लास्टिक से बनी है, जो इसे अलग अलग क्षेत्र की स्थितियों में भंडारण, हैंडलिंग और संचालन की आवश्यकताओं का सामना करने के लिए पर्याप्त क्षमता देती है, टिकाऊपन देती है, क्योंकि इसका निर्माण प्लास्टिक से किया गया है। तो भारतीय सेना के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है आगे चलकर, जिसे भारतीय सेना ने हाल ही में अपने बेड़े में शामिल किया है। निर्माण डी आर डी ओ के द्वारा किया गया है। अब देखिए, डी आर डी ओ का नाम आप सभी ने सुना होगा। भारत की रक्षा से जुड़े अनुसंधान कार्यों के लिए ये एक लीडिंग इंस्टीट्यूशन है, जिसकी स्थापना नाइनटीन फिफ्टी एट में की गई थी। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में स्थित है और डॉक्टर समीर वी कामत वर्तमान में इस संस्था के चेयरमैन है। टैंक रोधी माइंस विभव का विकास डी आर डी ओ के द्वारा किया गया है। ओके, तो देखिए यहाँ तक के सभी क्वेश्चन आपको इजीली समझ में आ गए होंगे। अब आ जाइए आज की कंट्री इन न्यूज़ में हम यूरोप महाद्वीप के देश पुर्तगाल को डिस्कस कर लेते हैं। पुर्तगाल की कैपिटल लिस्बन है। यूरो यहाँ की ऑफिशियल करेंसी है। मार्सेलो रेबेलो डी सूसा यहाँ के प्रेसिडेंट के पद पर हैं। पड़ोसी देशों की बात करें तो देखिए, पुर्तगाल की सीमा पूर्व में स्पेन से और पश्चिम में अटलांटिक महासागर से टच होती है। फुटबॉल खिलाड़ी रोनाल्डो के लिए आप पुर्तगाल को जानते होंगे। रोनाल्डो जो कि बहुत ही फेमस फुटबॉल खिलाड़ी हैं, वो पुर्तगाल से बिलोंग करते हैं। पुर्तगाल में वर्तमान में सत्रह यूनेस्को साइट है, जिसमें बटाल्हा का मठ, रोनोमाइट्स का मठ और बेलेम का टावर शामिल है। वैसे अगर हम देखिए इसकी लोकेशन देखें, ज्योग्राफिकल कंडीशन देखें, तो ये इबेरियन प्रायद्वीप में स्थित है, जिसमें पुर्तगाल के साथ साथ स्पेन भी शामिल है। पुर्तगाल की सबसे लंबी नदी टेगस नदी है। माउंट पीकू सबसे ऊंची चोटी है पुर्तगाल की। और वास्को डी गामा, जिसने देखिए भारत के समुद्री मार्ग की खोज की थी फ्रेंड्स, वो चौदह सौ अट्ठानवे में पुर्तगाल से ही आया था। तो यह है यूरोप का देश पुर्तगाल, जिसके सारे फैक्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर मैंने आपको बता दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए। लोकसभा में महिला आरक्षण बिल नारी शक्ति वंदन अधिनियम किसने पेश किया है? तो देखिए हाल ही में सुर्खियों में रहा महिला आरक्षण बिल, जिसे नारी शक्ति वंदन अधिनियम के नाम से पेश किया गया है, इसे हाल ही में लोकसभा में केंद्रीय कानून मंत्री अर्जुन मेघवाल के द्वारा पेश किया गया। आंसर बी हो जाएगा। नए संसद भवन की लोकसभा में केंद्रीय कानून मंत्री अर्जुन मेघवाल ने एक सौ अट्ठाईसवां संविधान संशोधन विधेयक महिला आरक्षण बिल को पेश किया है, जिसे देखिए नारी शक्ति वंदन अधिनियम नाम दिया गया है। इसका उद्देश्य लोकसभा और राज्य की विधानसभाओं में महिलाओं की भागीदारी का विस्तार करना है और महिला आरक्षण को बढ़ावा देना है।
अगर ये अधिनियम देश में लागू होता है तो देखिए लोकसभा और राज्य की विधानसभाओं में महिलाओं को तैंतीस परसेंट आरक्षण प्रदान किया जाएगा। वर्तमान परिस्थिति की बात करें तो वर्तमान में लोकसभा में बयासी महिला सांसद है। अगर महिला आरक्षण बिल पास हो जाता है और इसे लागू कर दिया जाता है तो लोकसभा में देखिए जो महिला आरक्षित सीटों की संख्या है वो एक सौ इक्यासी तक हो जाएगी। तो महिलाओं के उत्थान के लिए, महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए महिला आरक्षण बिल को हाल ही में लोकसभा में केंद्रीय कानून मंत्री अर्जुन मेघवाल के द्वारा पेश किया गया। सबसे पहली बार प्रधानमंत्री देवगौड़ा की सरकार में उन्नीस सौ छियानवे में इसे संसद में पेश किया गया था और आगे चलकर दो हज़ार दस में इसे राज्यसभा में पास किया जा चुका था, लेकिन ये लोकसभा में पास नहीं हो पाया, इसलिए उस वक्त ये बिल रुक गया था और अब एक बार फिर से इसे लोकसभा में प्रस्तुत किया गया है। संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें सत्र का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें सत्र का आयोजन अमेरिका के न्यूयॉर्क में किया जा रहा है। आंसर ए हो जाएगा। अठारह सितंबर से लेकर छब्बीस सितंबर तक यू एस ए के न्यूयॉर्क में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अठहत्तरवें सेशन का आयोजन किया जा रहा है। इस साल दो हज़ार तेईस में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अठहत्तरवें सेशन के अगर अध्यक्ष की बात करें तो ये डेनिस फ्रांसिस हैं। यूनाइटेड नेशन के इस अधिवेशन में अफगानिस्तान के मौजूदा हालातों समेत अन्य अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर चर्चा की जा सकती है। अब देखिए यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की बात करें तो ये यूनाइटेड नेशन के छह अंगों में से एक है जो कि नीति निर्माण का कार्य करता है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पैंतालीस में की गई थी। मुख्यालय अमेरिका के न्यूयॉर्क में स्थित है और वर्तमान में एक सौ तिरानवे इसकी मेंबर कंट्री है। यूनाइटेड नेशन की ऑफिशियल लैंग्वेजेस की बात करें तो ये छः है, जिसमें इंग्लिश, चीनी, रूसी, फ्रांसीसी, स्पेनी और अरबी शामिल है। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अठहत्तरवें सेशन का आयोजन यू एस ए के न्यूयॉर्क में किया जा रहा है। इसके बाद देखिए हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री श्रमिक कल्याण योजना शुरू की गई? तो देखिए मुख्यमंत्री श्रमिक कल्याण योजना की बात करें तो ये अरुणाचल प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा शुरू की गई है। अरुणाचल प्रदेश के सी एम पेमा खांडू ने श्रमिकों के कल्याण के लिए मुख्यमंत्री श्रमिक कल्याण योजना लॉन्च की, जिसके तहत देखिए मजदूर या श्रमिकों का जो परिवार है उन्हें मातृत्व लाभ बढ़ाकर एक हज़ार से छः हज़ार रुपये दिया जाने वाला है। अगर श्रमिकों की नेचुरल डेथ हो जाती है तो इस केस में जो मुआवजा है वो पचास हज़ार रुपये से बढ़ाकर दो लाख रुपए तक दिया जाएगा और दुर्घटना में अगर डेथ हो जाती है तो ये मुआवजा एक लाख रुपए से बढ़ाकर चार लाख रुपए तक कर दिया गया है।
इसके अलावा मुख्यमंत्री श्रमिक कल्याण योजना के तहत श्रमिकों के बच्चों में खेलकूद को बढ़ावा देने के उद्देश्य से राज्य स्तरीय प्रतियोगिता या प्रतिस्पर्धा में अगर कोई स्वर्ण पदक जीतता है तो इसके लिए पंद्रह हजार रुपये, रजत पदक के लिए दस हजार रुपये और अगर कोई ब्रॉन्ज मेडल जीतता है तो उसे आठ हजार रुपये तक की राशि प्रदान की जाएगी। तो ऑल ओवर देखा जाए तो ये राज्य में जो लेबर हैं, जो श्रमिक हैं, उनके उत्थान से संबंधित है, जिसे मुख्यमंत्री श्रमिक कल्याण योजना नाम दिया गया है। किस राज्य की है? तो ये अरुणाचल प्रदेश राज्य की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता पर पीपल्स जी ट्वेंटी नामक ई बुक का अनावरण किसने किया? तो भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता पर बेस पीपल्स जी ट्वेंटी नामक ई बुक का अनावरण हाल ही में अपूर्व चंद्रा के द्वारा किया गया है। यह कौन है? तो देखिए Apurva Chandra Ministry of Information and Broadcasting के सचिव के पद पर हैं। हाल ही में इन्होंने नई दिल्ली में भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता पर आधारित पीपल्स जी ट्वेंटी नामक ई बुक का अनावरण किया है। इस बुक में देखिए भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता की पूरी जो जर्नी है उसका विवरण दिया गया है। अब अगर हम यहाँ पर Ministry of Information and Broadcasting की बात करें तो ये भारत सरकार की एक शाखा है जो कि सूचना प्रसारण, प्रेस और फिल्मों से संबंधित नियम, विनियमन या कानूनों का निर्माण करने के लिए कार्य करती है। भारत में वर्तमान में सूचना और प्रसारण मंत्री के पद पर अनुराग ठाकुर हैं, इसे भी याद रखिएगा। इसके बाद आज के करंट अफेयर का सबसे लास्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की पहली मानवयुक्त पनडुब्बी का नाम क्या है? भारत की पहली मानवयुक्त पनडुब्बी की बात करें तो इसका नाम मत्स्य सिक्स थाउजेंड है फ्रेंड्स। आंसर भी हो जाएगा। ये भारत की पहली मानवयुक्त पनडुब्बी है। इस पनडुब्बी का निर्माण देखिए राष्ट्रीय महासागर प्रौद्योगिकी संस्थान, जिसे N I O T Chennai के नाम से जाना जाता है, इसके द्वारा किया गया है। ये जो पनडुब्बी है देखिए ये समुद्र के अध्ययन के साथ ही समुद्र में खनिजों का पता लगाने के लिए डिजाइन की गई है। इस पनडुब्बी के माध्यम से तीन भारतीयों को महासागर में देखिए छह हज़ार मीटर की गहराई तक ले जाया जाएगा ताकि वो इसका अनुभव कर सके और इसके अलावा अलग अलग मेटल्स जो कि समुद्र या सी की तलछटी में पाए जाते हैं उनका अध्ययन किया जा सके। तो भारत की पहली मानवयुक्त पनडुब्बी को मत्स्य सिक्स थाउजेंड नाम दिया गया है क्योंकि ये छह हज़ार मीटर की समुद्री गहराई तक लेकर जाएगी, इसी आधार पर इसका नाम रखा गया है। क्लियर? तो यहाँ पर देखिए हमने बीस सितंबर दो हज़ार तेईस के सभी current affairs को डिटेल में समझ लिया। अब आ जाइए आज की फैक्ट शीट में हम कल के सेशन के टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं, जहां पर देखिए हम मेजर सिंबल्स को डिस्कस कर रहे थे जो कि अलग अलग चीज़ों के प्रतीक चिन्ह हैं। सबसे पहला देखिए रेड ट्रायंगल की बात करें, लाल त्रिकोण की बात करें तो ये परिवार नियोजन का प्रतीक है, शांति का प्रतीक है कबूतर पक्षी, लाल प्रकाश या रेड लाइट खतरा या यातायात को रोकने का प्रतीक है, हरा प्रकाश मतलब ग्रीन लाइट जो है यातायात को जाने का संकेत है। आंखों पर बंधी हुई पट्टी जो कि हम न्यायपालिका में देखते हैं वो न्याय का प्रतीक है। हाथ में तराजू भी लेकर रखा होता है एक स्त्री ने, तो ये न्याय का प्रतीक है। इसके बाद वहाँ पर जो काली पट्टी बंधी होती है, मैंने आपको लास्ट डे भी बताया था, ये शोक जताने का, विरोध जताने का या दुख जताने का प्रतीक है। एक दूसरे को काटती हुई दो हड्डियाँ और ऊपर एक खोपड़ी का चिन्ह होता है जो कि बिजली का खतरा दर्शाती है। चक्र जो होता है प्रगति का प्रतीक है जो कि हमारे नेशनल फ्लैग में भी देखने को मिलता है। ऑलिव की जो शाखा है वो शांति का प्रतीक है जो कि यूनाइटेड नेशन के जो फ्लैग है उसमें देखने को मिलता है। तो I hope आपको सभी मेजर सिंबल्स यहाँ पर पता चल गए होंगे कि कहाँ पर किसका यूज़ किया जाता है। अब आ जाइए लास्ट डे के सेशन में जो करंट अफेयर हमने डिटेल में समझे थे उन्हें हम एक बार यहाँ पर रिवाइज कर लेते हैं। पहला देखिए, क्रिकेट एशिया कप दो हज़ार तेईस हाल ही में इंडिया ने श्रीलंका को फाइनल में हराकर जीता है। भारत के किस स्थल को इकतालीसवां विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया है? तो अभी हमने बात की है, लास्ट सेशन में भी की थी, यह है शांति निकेतन जो कि पश्चिम बंगाल में स्थित है। डायमंड लीग फाइनल्स में नीरज चोपड़ा ने सिल्वर मेडल अपने नाम किया है। जम्मू कश्मीर के उधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर शहीद captain Tushar Mahajan railway station कर दिया गया है। इसके बाद I S S F निशानेबाजी वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस में भारत की एला वेनिल ने गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। टाइम मैगजीन की दुनिया की टॉप हंड्रेड कंपनियों की लिस्ट में भारतीय कंपनी इन्फोसिस चौंसठ नंबर पर है। हाल ही में चौरासी कलाकारों को संगीत नाटक अकादमी अमृत पुरस्कार प्रदान किया गया। इसके बाद चर्चित ली तूफान अटलांटिक महासागर मतलब उत्तरी अटलांटिक महासागर में देखने को मिला है। Formula one race Singapore Grand Prix दो हज़ार तेईस कार्लोस सेंज जूनियर ने अपने नाम की है। लास्ट देखिए, सिंगापुर की Lee Kuan Yew exchange fellowship से असम के सी एम हेमंत बिस्वा शर्मा को सम्मानित किया गया है। तो ये सभी ऐसे करंट अफेयर हैं जो कि हमने लास्ट सेशन में डिटेल में समझे थे। अब देखिए आज के लिए आपका क्वेश्चन ऑफ the day है, मातानी पछेड़ी हस्तशिल्प कला को हाल ही में जी I tag दिया गया, यह किस राज्य से संबंधित है? कमेंट में ज़रूर बताइएगा। काफ़ी बार मैंने आपको ये पढ़ाया है, तो कमेंट में बताइएगा कि मातानी पछेड़ी हस्तशिल्प कला भारत के किस राज्य से संबंधित है। इसके अलावा दोस्तों आप सभी के लिए एक इम्पॉर्टेंट अपडेट है। अब आपके लिए crazy gk trick के सभी कोर्सेस वेबसाइट पर भी अवेलेबल है। ये सभी कोर्सेस आप सभी की रिक्वायरमेंट और लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न को ध्यान में रखकर डिजाइन किए गए हैं। यहाँ हम बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ साथ कॉम्प्रिहेंसिव लर्निंग पर फोकस करते हैं, तो एक बार ज़रूर वेबसाइट पर विजिट करें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के करंट अफेयर में। तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।